के विडियो लेक्षर हम लोग एक नए नंबर के वारे में सिखेंगे यह नंबर है बाइनरी नंबर जैसे रीयल नंबर इमेजनरी नंबर सिखे, उसी प्रकार से एक और नमबर आपको जानना चाहिए यह है binary number binary number, real number का ही part है real number बास्तविक संख्या, उसी का यह part है binary, यह जो सब्द देख रहे है, binary इसमें by का मतलब होता है दो binary, मतलब एक ऐसा नमबर जिसमें दो ही digit यूज होते है बस दो digit यूज होंगे एक 0 और एक 1 ऐसे नमबर को करते हैं हम लोग binary number, जिस नमबर को हम लोग common रूप में जानते हैं, वो है decimal number, natural number, even number इन सारे numbers में 10 digit यूज होता है 10 digit 0 से लेके 9 तक 0, 1, 2 से लेकर के 9 तक ये total 10 digit है इस नमबर का base होता है 10 base, जो normal number आप जानते हैं, जैसे माल लीजिए आप लिखे देते हैं 132 इसका मतलब होता है 2 into 10 to the power 0 0, plus 3 into 10 to the power 1, plus 1 into 10 to the power 2, यानि 100 plus 30 plus 2, यानि 132, ये होता है आपको decimal number, जिसका base होता है 10, आज आप सीखेंगे binary number, बाइनरी नमबर, तो बाइनरी नमबर के बारे में हम आपको बता है, यह एक ऐसा नमबर है, जिसमें मात्र दो ही डिजिट यूजिट यूज है, आप लिखे यूज होता है, और एक डिजिट है 0, एक डिजिट है 1, यह 0 और 1, यह कहलाता है bit, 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 इस नमबर का जो base है, वो base होता है 2, base 2, यह एक ऐसा नमबर है, जिसमें 2 ही डिजिट यूज होता है, 0 और 1, और इस नमबर का base होता है 2, इस लेक्चर में आप सिखेंगे, कि कैसे किस को modern physics में काम आएगा computer में भी काम आएगा हर जगह पर यह एक number system का part है इसे जानना चाहिए चलिए binary number को मन से समझते हैं देखते हैं जैसे मान लिजिए कि कोई number है 5 तो इसको हम binary में कैसे लिख सकते हैं binary में वही number होगा जिसमें दो ही digit यूज होगा एक होगा जीरो और दूसरा होगा वन तो किसी भी number को binary में लिखने के लिए आप उसको टू से divide कर दीजे तो टू टू जा फोर remainder वन यहां लिख दीजे फिर टू बन जा टू remainder यहां रख दीजे और नीचे से उपर ले जाए यह number को यानि जो पांच जिसका बेस दस था वो number हो गया 101 और इसका बेस हो गया दो यह binary नंबर हो गया पांच के बदले में 101 नहीं बोलेंगे इसको 101 और बेस टू यह 101 जो है इसको आप चेक भी कर सकते हैं कि क्या यह 5 है तो कैसे लिखेंगे यह हो जाएगा 1 इंटू 2 का पावर 0 बेस 2 है इसलिए पलस 0 इंटू 2 का पावर 1 पलस 1 इंटू 2 का पावर 2 तो 2 का पावर 2 4 यह 0 अब 1 इंटू 2 का पावर 0 1 यानि 4 और एक 5 यानि जो नंबर 5 है डेसिमल नंबर में वो बाइनरी नंबर में है 101 यानि 5 के जगा पर लिख सकते हैं 501 दो डिजिट तो होई गया 0 यह 0 यह 1 यह 2 2 को हम लोग क्या लिखेंगे 2 को लिखेंगे यह देखें 1 टाइमस में लगेगा 212 और रिमेंडर हो गया 0 यानि 1 0 जो वहाँ बेस 10 का काम करता है वो यहाँ 2 का काम करेंगे यानि 2 को हम 1 0 लिखेंगे इसी प्रकार से 3 को क्या लिखेंगे 3 को लिखना है तो 2 से डिवाइट किजिए 2 1 जा 2 रिमेंडर हो गया 1 यानि 1 1 जो है यह होगी आप बाइनरी में किसको 3 को तीन नंबर जो है नंबर जो 3 है उसको बाइनरी में क्या लिखेंगे 1 1 जो 1 1 है उसको आप साबित भी कर सकते हैं कि यह 3 है कि नहीं तो यह हो जाएगा 1 into 2 का power 0 पलस 1 into 2 का power 1 यह place value हो गया 0 यह place value 1 तो 2 का power 0 और यह value 1 यह पलस 2 का power 1 into 1 यह हो गया 2 और 2 का power 0 1 into 1 तो 2 और 1 मिलकर के हो गया 3 2 और 1 3 जैसे मान लिजी हमको लिखना है 10 10 को binary में कैसे लिखेंगे तो आप 2 से divide कीजी 5 2 जाट 10 remainder 0 2 2 जाट 4 remainder 1 2 2 जाट 4 फिर 2 1 जाट 2 remainder 0 यानि 1010 1010 यह क्यां सा number हो गया यह number हो गया आपका 10 10 binary में हुआ 1010 और 10 हुआ decimal number 1010 देखें यह 0 हो गया यहां 2 का power 1 यानि 2 यह 0 हो गया यहां 2 का power 0, 1, 2, 3 2 का power 3 यानि 8 तो 8 पलस 2 कितना हो जाएगा 10 जैसे मान लिजिए आपको 11th को लिखना है कि 11 को हम binary में क्या लिख सकते हैं 11 को तो पहले 2 से डिवाइट किजी 5, 2 जाट 10 रिमेंडर हो गया 1 फिर 2, 2 जाट 4 रिमेंडर हो गया 1 फिर 2, 1 जाट 2 रिमेंडर हो गया 0 यानि 1, 0, 1, 1 यह जो नंबर है binary में यह किसको रिप्रिजेंट करेगा तो decimal में 11 को रिप्रिजेंट करेगा यह 11 कैसे हो गया तो देखिए यहाँ हो गया 1 इंटू 2 के पावर 0 यानि 1 यहाँ हो गया 1 इंटू 2 के पावर 1 यानि 2 और यह तो हो जाएगा 0 और यहाँ देखिए 1 इंटू 2 का पावर 3 हो गया यानि 8, 3 कैसे 0, 1, 2, 3 तो 8, 2, 10 और 1 यह क्या हो जाएगा 11 यानि किसी भी नमबर को आप binary number में लिख सकते हैं binary number एक ऐसा number है जिसमें दो ही digit use होंगे 0 और 1 किसी भी number को आप binary में लिख सकते हैं यह से मान लिजी हमको लिखना है binary digit में 15 को 15 को हम क्या लिख सकते हैं तो 2 से divide किजिए 7 to 14 remainder 1 2 से divide किजिए 3 to 6 remainder 1 2 से divide किजिए 1 to 2 remainder 1 यानि 1111 यह binary में हो गया किसका 15 का 15 जो number है उसको binary में कैसे represent करेंगे 1111 देखिए इसको आप explain भी कर सकते हैं यह तो होगिया 1 into 2 का power 0 यहां होगिया 1 into 2 का power 2 यहां होगिया 1 into 2 का power 3 तो 8 4 12 12 14 और 1 15 किसी भी number को आप binary में लिख सकते हैं उमीद है कि आप सीख रहे होंगे बड़े बड़े नंबर को भी लिख सकते हैं किसी भी number को लिख सकते हैं छोड़ा छोड़ा example दिए कि आप समझ जाईए जैसे मान लिजे हमको 67 को लिखना है binary में तो process वही होगा आप 2 से divide किजिए 33 2066 remainder हो गया 1 फिर दो बार में 16 दूनी 32 remainder 1 फिर दो बार में 8 दूनी 16 remainder 0 फिर दो बार में 4 दूनी 8 remainder 0 फिर दो बार में 2 दूना 4 remainder 0 अब फिर दो बार में 1 दूना 2 remainder 0 तो यहां नीचे से लिखेंगे यह हो गया आपका 67 देखिए यह हो गया आपका 1 यह 1 इंटु 2 का पावर 1 यानि 2 इस अब 0 और यह कितना हो जाएगा 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह हो गया 2 का पावर 6 यानि कितना 64 तो 64 और 2, 66 और 1, 67 यह यह नंबर हो गया आपका बाइनरी में किसी भी नंबर को आप बाइनरी में लिख सकते हैं बाइनरी नंबर का भी अपना एक अलजबरा होता है जोड घटाओ, गुना, भाग यह सब के सब अगले लेक्चर में हम उसको बताएंगे अभी आप इसको और बढ़िये से समझे, बाइनरी नंबर मतलब एक ऐसा नंबर जिसमें दो ही डिजित यूज होता है एक जीरो और एक वन, जीरो और वन ये कहलाता है बीट, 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 किसी भी नंबर को बाइनरी नंबर में लिखने के लिए दो से डिवाइड करते हैं और फिर नीचे से उपर तक लेके चले जाते हैं, जो भी हो, जैसे है, माल लिजिए कि एक नंबर हम लिख रहे हैं, 50, इसको हमको बाइनरी में लिखना है तो पहले 2 से डिवाइड करेंगे, तो 25 दूनी 50, रिमेंडर कितना हो गया, 0, फिर 2 से डिवाइड करेंगे, 12 दूनी 24, रिमेंडर हो गया, 1, फिर 2 से डिवाइड करेंगे, 6 दूनी 12, रिमेंडर हो गया, 0, फिर 2 से डिवाइड करेंगे, 3 दूनी 6, रिमेंडर हो गया, 0, तो नमबर यहां से लिखेंगे, नीचे से, क्या हो जाएगा, आप चेक कर सकते हैं कि जो आप बनाएं हो सही है कि नहीं, यह तो होगी आपका 0, यहां होगी 1 इंटू 2 के पावर 1, यानि 2, यह 0, यह 0, यहां देखिए 1 इंटू 2 का पावर, 0, 1, 2, 3, 4, यहां दू का पावर 4 है, यानि 16 है, और यहां दू का पावर 5 है, यानि यह 32 है, तो 32 और 2, 34, 46, 40, 10, यह 50 है, उमिद है कि आप सीख गये होंगे, कि किसी भी नमबर को बाइनरी नमबर में कैसे लिखते हैं, अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे, कि बाइनरी नमबर का जोड घटाओ, गुना और भाग कैसे करते हैं, वीडियो अच्छा लगता है, इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अपने दोस्तों में इसे सेर कीजिए, ये कॉमर्स के स्टुडेंट को पढ़ना होता है ज्यादा, कम्प्यूटर में भी बहुत ज्यादा इसका यूज होता है, और मोडर्न फिजिक्स में 12 के विद्यार्थियों के लिए ये यूजफुल होगा, वीडियो अंतर तक देखे, इसके लिए बहुत बहुत आपका धन प्राइब